टीम इंडिया ने तीसरे वनडे में न्यूजीलैंड को 90 रन से हरा दिया है। इसके साथ ही भारतीय टीम ने सीरीज में तीन से शून्य से क्लीन स्वीप कर लिया है। इस रिजल्ट का मतलब यह है कि भारतीय टीम अब वनडे क्रिकेट में दुनिया की नंबर एक टीम भी बन गई है। टी ट्वेंटी में हम पहले से नंबर एक हैं। टेस्ट में हमारी रैंकिंग नंबर दो है। भारत ने तीसरी बार न्यूजीलैंड को वनडे में क्लीन स्वीप किया है। उसने 1988 और 2010 में भी ऐसा किया था। भारत ने लगातार सातवां वनडे मैच भी जीता है। इंदौर के होलकर मैदान पर भारत ने टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ पचासी बटा नौ का स्कोर बनाया। गिल ने 78 गेंदों पर 112 रन बनाए, जबकि रोहित ने पचासी गेंदों पर 101 रन बनाए। इन दोनों के अलावा हार्दिक पंड्या ने भी अच्छी बैटिंग की। उन्होंने 38 गेंदों पर चौवन रन बनाए। विराट कोहली ने बीच में 36 रन जोड़े। न्यूजीलैंड की ओर से जैकब डफी और ब्लेयर टिकनर ने तीन से तीन विकेट लिए। जवाब में न्यूजीलैंड की टीम इकतालीस दशमलव दो ओवर में दो सौ पचानवे रन पर ऑल आउट हो गई। उसकी ओर से ड्वेन कॉनवे 138 रन ने शतकीय पारी खेली, लेकिन अपनी टीम को जीत नहीं दिला सके। कॉनवे के अलावा हेनरी निकल्स ने 42 और माइकल ब्रेसवेल ने 26 रन बनाए।